मित्रो हमारा प्यारा देश किस हालत में है एक जमाने की सोने की चुलिया आज भ्रष्टाचार जातिवाद और आतंगवाद का शिकार बन चुका है और आजक्ता की और तेजी से बढ़ते हमारे देश के लिए क्या कोई उपाय नहीं है है हाँ एक कारगर उपाय जरूर है एक काम भारती के नाते हम इसे एक एनालोजी के माध्यम से आपके सामने रखते हैं समझ लिजे हमारी अर्थव्यवस्था एक बहुमंजली इमारत है चत पर पानी की टंकी यानि की सरकारी खजाना है इस टंकी से प्रार्थमिक्ता के अनुसार पूरी इमारत को पानी का सप्ला रहे हैं फिर भी उपर वाली टंकी में पर्याप्त मात्रा में पानी क्यों नहीं आ रहा है अरे ये पानी उठाने वाली नलियों से बड़ी मात्रा में पानी बाहर फिसल रहा है क्योंकि ये सभी नलियां पुरानी हो गई हैं सडी हुई हैं फटी पड़ी हैं ये पंप और ये राजस्व यानि की आए प्रदान करती है इस लीकेश से यानि की कर्चोरी की वजह से कानूनी अर्थव्यवस्था के बजाए समानतर अर्थव्यवस्था ही मजबूत हो रही है और ये शासन व्यवस्था के आए के पक्ष की बड़ी गंभीर तुरुटी बन चुकी है इस रिसाव का लीकेश का कोई हिसाब नहीं है इसलिए ये अन एकाउंटेबल है इसको काला पैसा भी कहा जा सकता है दूसरी तरफ टंकी में जितना भी पानी है वो सभी मंजिलों को पूरी तरफ पहुची नहीं रहा है सप्लाए करने वाली नलियों से भी रिसाव हो रहा है ये है ब्रेश्टाचार उपर से सो रुप्य भेजे तो नीचे दस रुप्य भी नहीं पहुँचते इस ब्रेश्टाचार की वजह से समानतर अर्थव्यवस्था बढ़ती ही जा रही है इस पर शासन क्या कर रहा है बाहर से टेंकर से पानी लाकर निचुले वाले हौद में डाला जा रहा है ये सोच के शायद उपर वाली टंकी तक परियाप्त पानी पहुच जाए मजे की बात ये है कि बाहर से लाया गया पानी लीकेज को और बढ़ावा दे रहा है और हो सकता है ये टूजी, कोईला गेट, इत्यादी की जननी हो अब देखिए समानतर अर्थव्यवस्था किस तरह से भूमिगत अर्थव्यवस्था में बढ़ल कर भ्रष्ट राजमीती, प्रशासन और उद्योग जगत को बढ़ावा दे रही है दुर्भागे से मेरे प्यारे देश का साथ सत्तर प्रतिशत आम आदमी पानी के लिए इस भूमिगत अर्थव्यवस्था के आखरी छोर पर खड़ा है जिसे उपर वाली तंकी से कानूनी अर्थव्यवस्था से पानी मिल ही नहीं रहा आगे मामला और भी संगीन है ये चहरा याने देश विगातक भ्रष्ट शक्तियों का प्रतीक इस भूमिगत अर्थव्यवस्था से पोशित हो रहा है आज ये इतना पुष्ट हो गया है कि हमारे देश की सार्व भूमिगता को खुली चुनावती दे रहा है दूसरी तरफ यही भूमिगत अर्थव्यवस्था हमारे देश की चुनाव प्रक्रिया भी चला रही है जिसकी वजह से हमारी राजनीती, नेक, इमांदार और लायक हाथों से निकल कर ब्रेश्ट और अपरादी हाथों में चली गई है ये है हमारे देश के काले पैसे का काला वर्तमान क्या ये स्थिटी बदल सकती है? हाँ ये बदल सकती है पूरी तरह से बदल सकती है और समविधान के दाइरे में ही इसका समाधान भी हो सकता है सिर्फ दोनों तरफ का रिसाव रोक कर हम पूरी समानतर अर्थव्यवस्था को द्वस्थ कर सकते हैं परिणामत भ्रष्ट आचार आतंकवाद और जातिवाद जैसी मूलभूत समस्याओं का पूरी तरह से निराकरण हो सकता है क्या हो सकती है ऐसी जादू की छड़ी जो हर रिसाव को रोक सकती है हाँ वो जादू की छड़ी है अर्थक्रांति प्रस्ता क्या है